नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों nta UGC NET विषय हिंदी की तैयारियों के अंतर्गत इकाई पाँच हम कर रहे हैं और इकाई पाँच हम अपना जो प्रश्नोत्तरी के माध्यम से कर रहे हैं कि किस तरीके से प्रश्न जो बनने की संभावना इकाई पाँच से रहती है, तो उस तरीके से हम इसको करने जा रहे हैं। तो इसमें हमने पहले के पंद्रह प्रश्न कर लिए थे दोस्तों। अगर आपने अभी तक वो वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर इकाई पाँच नाम से हमारी जो प्लेलिस्ट बनी है उसे चेक कर सकते हैं। वहाँ पर हमने अपने जो पीछे के जो पंद्रह प्रश्न थे वो डिस्कस कर लिए थे। आज हम इसका सेकंड पार्ट लेकर आए हैं, इसमें हम पंद्रह से तीस तक के प्रश्न देखेंगे। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं इस लेक्चर की। सबसे पहला प्रश्न है, देखिए देखिए क्या दशा देश की हो बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। देश की दुर्दशा पर गहरी चिंता प्रकट करते हुए किस कवि ने यह पंक्तियां कही हैं? तो देखिए ये जो पंक्तियां कही हैं इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था वो होना चाहिए था विकल्प नंबर ए, प्रताप नारायण मिश्र। तो प्रताप नारायण मिश्र ने एक गज़ल के माध्यम से अपने देश के प्रति ये देश की बुरी हालत के ऊपर ये चिंता प्रकट की है। हालांकि बहुत सारे विद्यार्थी जो है यहाँ पर भारतेंदु हरिश्चंद्र या मैथिली शरण गुप्त की ओर या दिनकर की ओर जा सकते हैं, क्योंकि इन तीनों ने क्या किया है, इन तीनों ने अधिकतर जो रचनाएं रची हैं वो किस पर रची हैं, आपकी जो राष्ट्रीय भावना के ऊपर इन्होंने लिखा है। ठीक है, तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि ये वाली जो पंक्तियाँ ये किसकी हैं, ये प्रताप नारायण मिश्र की हैं, ना कि नीचे के जो तीन कवि हैं उनकी। क्लियर है? तो विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, रसकलश किस भाषा में रचित ग्रंथ है? तो विकल्प हैं देखिए अवधी, खड़ी बोली, ब्रजभाषा या फिर संस्कृत। तो देखिए जो रसकलश है ये सबसे पहली बात तो ये है कि ये किसकी रचना है। जो रसकलश है देखिए ये है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की, और ये कब लिखी गई थी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। और इसकी जो भाषा है देखिए वो है आपकी विकल्प नंबर तीन ब्रजभाषा। तो ब्रजभाषा में इन्होंने इसको लिखा है रसकलश को। और अयोध्या सिंह उपाध्याय का हरिऔध का जो सबसे महत्वपूर्ण जो खड़ी बोली का पहला महाकाव्य माना जाता है वो कौन सा है, प्रिय प्रवास है, वो इनके द्वारा ही रचित है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या अठारह, असंगत युगम बताओ। तो इस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं परीक्षा में UGC NET की। ठीक है, देखिए अकाल दर्शन नागार्जुन, अकाल में सारस केदारनाथ अग्रवाल, खुरदरे पैर भवानी प्रसाद मिश्र, अकाल और उसके बाद सुदामा पांडे धूमिल। तो देखिए असंगत युगम बताना है कि कौन सा असंगत है। अकाल दर्शन अगर हम बात करें तो ये नागार्जुन की ना होकर किसकी है, ये है आपकी जो सुदामा पांडे धूमिल जी हैं उनकी कविता है अकाल दर्शन। अगर हम बात करें अकाल में सारस कविता की तो ये कविता किसकी है, ये केदारनाथ अग्रवाल की ना होकर किसकी है, केदारनाथ सिंह की है। ठीक है, तो यहाँ पर विद्यार्थी क्या है गलती कर बैठते हैं कि केदार केदारनाथ कहीं भी दिखा तो उसको गलत कर बैठते हैं। तो बिल्कुल प्रश्न को आराम से समझना है और उसके बाद उसका उत्तर देना है। तो केदारनाथ सिंह होगा यहाँ पर, ना कि अग्रवाल। ठीक है, खुरदरे पैर जो है देखिए ये किसकी है, ये है नागार्जुन की कविता है ना। और अकाल और उसके बाद क्या है, ये भी नागार्जुन की ही कविता है। तो ये सारे के सारे क्या थे? असंगत हैं। ठीक है, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। हाय तृषा, फिर वही तरंगों में गहन करने की, वही लोभ चेतना सिंधु को आर पार जाने की। उपरोक्त पंक्ति किसने किससे कही है? तो देखिए, अगर हमने अपना इकाई पाँच को सही तरीके से पढ़ा होगा या फिर हमारे पाठ्यक्रम में जो चीज़ें शामिल हैं उसको हमने सही तरीके से समझा होगा तो हम इस प्रश्न का उत्तर अच्छे से दे सकते हैं। ठीक है, सबसे पहली बात तो ये है कि ये किस रचना से ली गई पंक्तियां हैं। अगर इन पंक्तियों की बात करें तो देखिए, थोड़ा सा मैं आपको आसान कर देता हूँ कि ये है आपका जो उर्वशी है, है ना, जो गीति नाट्य है किसका, दिनकर का। ठीक है, वहाँ से ये ली गई हैं। तो पहले के दो विकल्प तो इसमें से नहीं होंगे, मनु और श्रद्धा, मनु और ईड़ा, तो ये नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि ये कामायनी में हैं। ठीक है, अब बचते हैं हमारे तीसरा और चौथा विकल्प। तो देखिए, ये पंक्तियाँ किसने किससे कही हैं? ये कही हैं पुरूरवा ने उर्वशी से, ना कि औशनरी से। तो औशनरी उसकी कौन थी? पत्नी थी। ठीक है, तो पुरूरवा ने ये उर्वशी से कहा है और उर्वशी का जो तृतीय अंक है देखिए, वो ही हमारे पाठ्यक्रम में क्या है, लगा हुआ है। ठीक है, तो वहीं से ये ली गई हैं पंक्तियाँ और पुरूरवा उर्वशी से कहते हुए ये कहता है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, परम अभिव्यक्ति लगातार घूमती है जग में, पता नहीं जाने कहाँ जाने कहाँ वह है। पंक्तियाँ किसकी हैं? तो ये पंक्तियाँ बहुत महत्वपूर्ण पंक्तियाँ हैं और परीक्षा में पूछे जाने की संभावना इनकी अधिकतर रहती हैं, जो ये वाली पंक्तियाँ हैं देखिए। तो इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था देखिए, मुक्तिबोध है, दिनकर है, या फिर शमशेर बहादुर सिंह, या फिर धर्मवीर भारती। तो ये वाली पंक्तियाँ गजानन माधव मुक्तिबोध की हैं। ठीक है, उनकी जो रचना है देखिए कौन सी, अंधेरे में कविता से ये ली गई हैं। ठीक है, तो इनके बारे में भी हमें थोड़ी सी जानकारी होना ज़रूरी है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, भवानी प्रसाद मिश्र की काव्यकृतियों को कालक्रम अनुसार रखें। तो देखिए, कालक्रम अनुसार प्रश्न भी बार बार पूछे जाते हैं। अब हालांकि थोड़ा कम पूछा जा रहा है, लेकिन फिर भी इस तरीके के प्रश्न याद होना ज़रूरी है कि जो जो प्रमुख रचनाकार हैं उनकी रचनाओं के बारे में जानकारी होना ज़रूरी है। तो देखिए, गीत फरोश, तो ये लिखा था इन्होंने उन्नीस सौ तिरपन में, जबकि बुनी हुई रस्सी ये था उन्नीस सौ इकहत्तर, और खुशबू के शिलालेख ये है उन्नीस सौ तिहत्तर, और अनाम तुम आते हो ये है नाइनटीन सेवेंटी नाइन। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर एक ही। ठीक है, और नीचे के जो तीन हैं वो तीनों क्या हैं, गलत हो सकते हैं, होंगे मतलब। ठीक है, तो भवानी प्रसाद मिश्र की जो सबसे महत्वपूर्ण जो रचना है देखिए इनकी सतपुड़ा के जंगल और गीत फरोश, ये इनकी प्रमुख रचनाओं में से माना जाता है इनको, और सतपुड़ा के जंगल हमारे पाठ्यक्रम में भी शामिल है। ठीक है, तो गीत फरोश और सतपुड़ा के जंगल ये दोनों। ठीक है, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या बाईस, नई कविता का स्वर एक नहीं विविध है, नई कविता के संबंध में यह कथन किसका है? तो देखिए, अज्ञेय, मुक्तिबोध, रामस्वरूप चतुर्वेदी या फिर रामविलास शर्मा। तो देखिए, नई कविता के संदर्भ में भी अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग बातें कही हैं, उनके बारे में भी हमें थोड़ा सा पढ़ना ज़रूरी है। तो ये वाली जो पंक्ति कही है नई कविता के संबंध में, ये कही है गजानन माधव मुक्तिबोध जी ने, ठीक है। तो सही उत्तर होगा इसका विकल्प नंबर दो। तो प्रश्न इस तरीके से ही बनेगा, देखिए कि छायावाद के संबंध में किसने क्या कहा है, नई कविता के संबंध में किसने कहा है, या प्रयोगवाद के संबंध में किसने कहा है। तो इस तरीके से प्रश्न बनने की संभावना अधिक रहती है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, असत्य कथन बताओ। प्रपद्यवाद का प्रवर्तन नलिन विलोचन शर्मा ने सन 1956 में किया। प्रपद्यवाद प्रयोग को साध्य मानता है, जबकि प्रयोगवाद प्रयोग को साधन मानता है। गिरिजा कुमार माथुर प्रपद्यवादी कवि हैं। प्रपद्यवाद को नकेनवाद भी कहा जाता है। तो देखिए इनमें से जो गलत कथन हमने देखना था कि कौन सा है, तो विकल्प नंबर तीन है, देखिए गिरिजा कुमार माथुर प्रपद्यवादी कवि हैं। तो ये वाला कथन क्या है, ये गलत है, असत्य है, ठीक है। जो गिरिजा कुमार माथुर हैं ये क्या हैं, तार सप्तक के कवि हैं। और तार सप्तक में कौन से कवि आते हैं, जो हमारे प्रयोगवादी कवि हैं। और तार सप्तक का प्रकाशन कब हुआ था, 1943 में, ठीक है। तो यहाँ पर प्रपद्यवाद पूछा है, देखिए प्रपद्यवाद को नकेनवाद, तो नकेन तीन व्यक्तियों के जो प्रथम अक्षर हैं उनके नाम के उनसे बना है, ठीक है। नलिन विलोचन शर्मा, ठीक है। उसके बाद आपका केसरी कुमार और नौ से नरेश, तो इन तीनों ने, तीन जो हैं ये प्रपद्यवादी हैं, ठीक है। उन्नीस सौ छप्पन में इसका क्या हुआ है, प्रवर्तन हुआ है, ठीक है। तो ये था प्रपद्यवाद के बारे में थोड़ी सी जानकारी। अब हम देख लेते हैं प्रश्न संख्या 24। भूख से रिरियाती हुई हथेली का नाम दया है और भूख से तनी हुई मुट्ठी का नाम क्या है। अगर आपने ये वाली कविता पढ़ी होगी तो इसका उत्तर इसी में ही छुपा है। इस पंक्ति का आखिरी जो शब्द था, देखिए, भूख से रिरियाती हुई हथेली का नाम दया है और भूख से तनी हुई मुट्ठी का नाम क्या है, नक्सलवाड़ी। तो सही उत्तर होना था इसका विकल्प नंबर दो, नक्सलवाड़ी। इसके अलावा देखिए अन्य जो यहाँ पर कविताओं के नाम रखें ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। भिक्षुक निराला की है जो परिमल में, परिमल उनका जो काव्य संग्रह है उसमें संग्रहित है। अकाल और उसके बाद ये हमने पहले भी डिस्कस कर लिया कि किसकी है, ये नागार्जुन की है। और रोटी और संसद सुदामा पांडे धूमिल की। तो जितने भी ये हैं सारे के सारे कैसे हैं, एक तरीके से प्रगतिवादी हैं, ठीक है ना। तो इसका जो सही उत्तर होगा यहाँ पर वो क्या है, नक्सलवाड़ी। नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं, निराला की प्रगतिवादी चेतना से अनुप्राणित रचनाएं कौन सी हैं। तो देखिए प्रगतिवादी चेतना से अनुप्राणित रचनाएं निराला की। विकल्प में देखिए कुकुरमुत्ता, तोड़ती पत्थर, गरम पकौड़ी, या फिर एक और दो, या फिर ये सभी। तो निराला ने प्रगतिवाद के ऊपर भी लिखा है, उनकी प्रगतिवादी रचनाएं भी हैं। तो यहाँ पर यह पूछा गया है कि उनमें से कौन कौन सी हैं। तो सही उत्तर क्या होना चाहिए था, देखिए बहुत सारे विद्यार्थी हो सकता है इसमें गर्म पकौड़ी को छोड़ देंगे, लेकिन इसका जो सही उत्तर होगा वो क्या है, सभी हैं, ये पांच जो तीनों हैं, ठीक है। कुकुरमुत्ता भी है, तोड़ती पत्थर भी है और गर्म पकौड़ी भी क्या है, प्रगतिवादी चेतना से अनुप्राणित रचना है। तो सही उत्तर क्या होगा कि सभी।
ठीक है, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। नागार्जुन की कविताओं को नुक्कड़ कविता की संज्ञा किसने दी? तो देखिए, नागार्जुन के बारे में पूछा गया है कि इनकी कविता को नुक्कड़ कविता किसने कहा है। तो नागार्जुन कैसे कवि थे? ये थे प्रगतिवादी, ठीक है ना, और यात्री उपनाम से ये पहले लिखते थे और असली नाम इनका जो वास्तविक नाम था वैद्यनाथ मिश्र। ये भी प्रश्न कई बार पूछा जाता है, ठीक है। तो डॉक्टर बच्चन सिंह, विजयदेव नारायण शाही, नगेंद्र या फिर चतुर्वेदी जी। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा डॉक्टर बच्चन सिंह। तो इन्होंने कहा था नागार्जुन की कविताओं को नुक्कड़ कविता, ठीक है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, तार सप्तक में शामिल कवि है। तो देखिए तार सप्तक भी महत्वपूर्ण है, है ना, और तार सप्तक का प्रकाशन कब हुआ था? 1943 में, ठीक है। किसके द्वारा? अज्ञेय के द्वारा, ठीक है। तो इसमें शामिल कवि कौन सा नहीं है? देखिए धर्मवीर भारती हैं, शकुंत माथुर हैं, या फिर भवानी प्रसाद मिश्र, या फिर गिरिजा कुमार माथुर। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा गिरिजा कुमार माथुर। ये हमने पहले भी डिस्कस कर लिया था कि तार सप्तक के ये कवि हैं, प्रयोगवादी हैं सारे, ठीक है। और इसमें जो पहले के तीन हैं देखिए ये आपके दूसरा सप्तक के कवि हैं सारे के सारे, ठीक है। दूसरा सप्तक का प्रकाशन कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन में, ठीक है ना। और तीसरे सप्तक का प्रकाशन कब हुआ ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं कि तीसरा सप्तक का प्रकाशन कब हुआ था। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न नंबर 28, लंबी कविता नहीं है, परिवर्तन, अंधेरे में, सांप या फिर सभी। तो देखिए जो लंबी कविता नहीं है वो कौन सी है इसमें से? विकल्प नंबर तीन है देखिए सांप। तो सांप किसकी है? अज्ञेय जी की रचना है। अंधेरे में मुक्तिबोध की लंबी कविता है और परिवर्तन भी क्या है, ये सुमित्रानंदन पंत जी की लंबी कविता है, तो ठीक है। इसका जो सही उत्तर होगा देखिए सांप। तो सांप अज्ञेय की है, छोटी सी कविता है देखिए, सांप तुम सभ्य तो हुए नहीं, नगर में बसना भी नहीं आया, एक बात पूछूं उत्तर दोगे, कहाँ से सीखा डसना, विष कहाँ से पाया। तो इतनी करिए कविता इनकी है, बहुत छोटी सी कविता है ये, ठीक है ना। तो सही उत्तर होना था इसका विकल्प नंबर तीन। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं उनतीसवां, कामायनी को छायावाद का उपनिषद किसने कहा है? तो देखिए कामायनी को छायावाद का उपनिषद, कामायनी बहुत महत्वपूर्ण रचना है, उसके बारे में विद्वान क्या कहते हैं ये भी पूछे जाने की संभावना हो सकती है। तो उपनिषद किसने कहा था इसको देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर दो शांति प्रिय द्विवेदी। तो इन्होंने कहा था इसको छायावाद का उपनिषद, ठीक है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या तीस, और ये हमारा आज का इस लेक्चर का आखिरी प्रश्न होगा। वेदना से इन्होंने अपना स्वाभाविक प्रेम व्यक्त किया है, उसी के साथ वे रहना चाहती हैं। महादेवी वर्मा के संबंध में यह पंक्तियां किसकी है? तो देखिए एक चीज़ तो हमें यहाँ से क्लियर हो गई, प्रश्न अपने आप में बन जा बनता है यहाँ से दूसरा भी कि ये वाली पंक्तियाँ जो है किसके लिए कही गई हैं, ठीक है। हो सकता है विकल्प में आपको मीरा दे दिया जाए, महादेवी वर्मा दे दिया जाए, सुभद्रा कुमारी चौहान दे दिया जाए। तो एक तो ये है कि ये वाली पंक्तियों को आपने याद रख देना है कि महादेव की वेदना से इन्होंने अपने स्वाभाविक प्रेम व्यक्त किया है, तो ये महादेवी वर्मा के लिए ही बोला है, ठीक है।
और ये किसने कही है ये बात? देखिए ये जो चीज़ कही है ये कही है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। विकल्प नंबर एक इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। तो मतलब प्रश्न से अन्य प्रश्न बनने की संभावना रहती है, इसीलिए परीक्षा से पहले जो मॉक टेस्ट करना बहुत ज़रूरी है और इस तरीके से जो प्रश्नोत्तरियाँ हैं उनको करने से कुछ ना कुछ हमें फ़ायदा ही मिलता है। तो फिलहाल आज की वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।